बारिश बारिश बारिश, इंद्रदेव इंद्रदेव इंद्रदेव। जी हां, IPL दो हज़ार चौबीस में इंद्रदेव का असर देखने को मिला है हमें, और इसी नेट रन रेट के कारण, इंद्रदेव की माया के कारण सनराइजर हैदराबाद दूसरे स्थान पर पहुंचा और राजस्थान रॉयल्स तीसरे स्थान पर पहुंचा है। तो सभी cricket प्रशंसकों के जहन में एक ही सवाल उठ रहा होगा कि अगर qualifier one, qualifier two, eliminator और Final में बारिश हो गई, बारिश की भेंट मुकाबला चढ़ गया, तो नियम क्या कहता है? क्या Reserve Day है या नहीं है? फिर अगर Reserve Day नहीं है तो मुकाबले का परिणाम कैसे घोषित किया जाएगा? किस तरीके का इंतजाम बी सी सी आई कर रखी है? ये सभी cricket प्रशंसक जानना चाहते हैं। तो आपको अपने इस वीडियो में पूरे विस्तार से, पूरे तफसील से हम बताने का, समझाने का प्रयास करने वाले हैं कि बी सी सी आई का क्या नियम है क्वालिफायर वन के लिए, क्वालिफायर टू के लिए, एलिमिनेटर के लिए और Final मुकाबले के लिए, और कैसे परिणाम घोषित किए जाएंगे बारिश प्रभावित मुकाबले में। बात करें एलिमिनेटर और क्वालिफायर वन, क्वालिफायर टू की सबसे पहले तो देखिए, क्वालिफायर वन और एलिमिनेटर जो मुकाबला है वो खेला जाएगा अहमदाबाद में, क्वालिफायर टू चेन्नई के चेपॉक में। अगर मानसून की बात करें तो अहमदाबाद में मानसून का असर दिखा है, जहां पर Gujarat Titans versus Sunriser Hyderabad का मुकाबला बिना एक गेंद फेंके रद्द हो गया था। के के आर टीम अपने पिछले दो मुकाबले बिना खेले Playoff में जा रही है, तो इंद्रदेव का असर दिखा है। और खासकर S R H और के के आर की बात करें तो वहां पर इन दोनों टीमों के मुकाबले इंद्रदेव के प्रभाव की वजह से रद्द हुए हैं। तो क्वालिफायर वन जो मुकाबला अहमदाबाद में होने वाला है, वहां बारिश खलल डाल सकती है। तो सभी cricket प्रशंसक भैया नियम जानना चाहते हैं, तो आपको बताते चलें सबसे पहले और सबसे बड़े नियम की, तो Playoff मुकाबलों के लिए मैच खत्म करने के लिए दो घंटे एक्स्ट्रा दिए जाते हैं। चाहे आप क्वालिफायर वन की बात करो, चाहे एलिमिनेटर की बात करो, चाहे क्वालिफायर टू की बात करो या फिर Final मुकाबले की बात करो, यानी कि एक सौ बीस मिनट एक्स्ट्रा दिया जाता है कि अगर बारिश बीच में खलल डालती है, मुकाबला रुकता है, तो आप दो घंटे एक्स्ट्रा लीजिए, पूरे मुकाबले को संपन्न कराने का प्रयास करिए, चाहे उसको शॉर्ट करके प्रयास करिए या पूरा मुकाबला खेल कर प्रयास करिए, लेकिन प्रयास करिए। हाँ, दूसरा जो आपके जहन में सवाल आएगा कि भैया अगर इस दो घंटे एक्स्ट्रा जो मिले हैं उसमें उसमें भी मुकाबला नहीं संपन्न हो पाया तो फिर क्या, क्या Reserve Day है क्या? तो आपको बताते चले कि कोई Reserve Day नहीं है। किसके किसके लिए? क्वालिफायर वन के लिए, क्वालिफायर टू के लिए, एलिमिनेटर के लिए, इन तीनों मुकाबलों के लिए कोई Reserve Day नहीं है। तो आप सोचेंगे कि अगर पूरी तरीके से मुकाबला वॉश आउट हो गया, वो दो घंटे जो एक्स्ट्रा मिले हैं उस पर उसमें भी रिजल्ट नहीं आएगा, तो आखिरकार फैसला कैसे लिया जाएगा? तो फैसला पॉइंट्स टेबल के आधार पर लिया जाएगा। जो भी टीम पॉइंट्स टेबल में ऊपर पाई जाएगी, यानी कि के के आर वर्सेस S R H का जैसे क्वालिफायर वन हुआ, वह मुकाबला दो घंटे जो एक्स्ट्रा दिए गए उसमें भी संपन्न नहीं कराया गया, पांच ओवर का भी शॉर्टेंड गेम नहीं हो पाया, तो जो पॉइंट्स टेबल में टॉप पर है यानी कि के के आर S R H के ऊपर है, के के आर कर जाएगी Final के लिए क्वालिफाई, अगर मैच अबंडेंट हो गया, मैच रद्द हो गया तो।
तो ये सिचुएशन है, इस तरीके से फैसला लिया जाएगा। वहीं अगर हम बात करें चौथे समीकरण की, Final का क्या है। Final में देखिए पहले तो दो घंटे एक्स्ट्रा दिए जाएंगे, उस दो घंटे में आप मुकाबले को संपन्न कराइए, पूरे बीस ओवर खिलाइए। अगर वो ऐसा कुछ नहीं होता, मुकाबला कॉल्ड ऑफ हो जाता है, अबॉन्डेंट हो जाता है, अगले दिन मुकाबला होगा। और सपोज करिए क्या होता है, अगले दिन मुकाबला होगा और सपोज करिए ये मुकाबला कुछ ओवर्स में पिछले दिन रुका हो, Reserve Day में कुछ ओवर्स में रुका हो मुकाबला, जैसे चार या पांच ओवर बाद पूरा मैच ठप हो गया, एक भी गेंद नहीं फेंकी गई, तो जो अगले दिन मुकाबला होगा शुरू से शुरू होगा, पूरे टॉस से शुरू होगा Reserve Day के दिन और शुरू से मुकाबला शुरू होगा, ताकि बारिश के कारण दोनों ही टीमें समान रूप से समान तरीके से अगले दिन Final में मुकाबला खेलती हुई दिखी, कोई भी अप्स एंड डाउन पिछले दिन का यहां पर देखने को ना मिले। ये पूरा का पूरा समीकरण है, ये पूरा का पूरा नियमावली है Playoff मुकाबले के लिए, यानी कि क्वालिफायर वन के लिए, क्वालिफायर टू के लिए, एलिमिनेटर के लिए और Final मुकाबले के लिए। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर दाग दीजिएगा कि आपको ये नियमावली समझ में आई या नहीं आई। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।